जिए 2 तो आपको यह थोना चाहिए वाल्टेज गेन मतलब क्या इन्य थे इन्य आपको दिया है और इमिटर अश्यूज्सडियस्टर तो कि योगम मैंने बताया था रोड ब्यव श्यूंस मतलब आउट्पूट आउट्पूट लोड और दो रोड देश्टन्स और कमन इमेटर में आपको पता होना चाहिए होता है आज इतना है तो खिलोव वह तो फूपार पूर्फ टूर्ट जैसंड्स कितना है इंपुट मतलब इसके संख्ण आप अपने इंपूर्ट बेस तो बेस रिच्टंस एक इसकतना है वन फिफ्टी ओहम का वे बेस करन्ट इस चेंज बाइट 20 माइक्रों एंपियर तो डिल्टा आई भी इस 20 माइक्रों एंपियर नहीं विच रिजर्ट रचेंज इन करेक्टर करेंट बाइव 1.5 मिलियंपियर करेंट मतलब अंपूर्ट इस अइन पूर्ट इंपूर्ट तो गेंट वैसा ही होता है करत्र भी वियद्व चूर्ट इस आपूर्ट वुल्ट सफिन सिर्ट तो अपांट एंपूट wird पें से इंपूट आपूड किर अट्र इस वृत हो इस अ मुहांक फो ईंपुल टो एया ऑट पूट तरृट ग def gerne कुन सा है आईसी डेलटा आईसी और आउट पूर्ट रिजिस्तंस क्या है रसी इंपूट करेंट हो सब्सक्राइब और इंपूर तरक है और वी वह दिएया लिए देलटा आईसी 1.5 सब्सक्राइब कर सकते हो देन वन फइल बन जा और यह उन्डर्ड जा वन पॉंट पैंट यह स्कुफिन वन पॉंट फैइफ जाइड वन फिव्टी तो नेचे आगा थाउजन और टेन पार मैंद त्री मैंने सिक्स सब्सक्राइब कितना मैंने से ओपर है ओगे ना थे वितला थालन चाहिए थाउजन option number b next question the voltage gain is always output upon output is upon input voltage current gain will be output current upon input current next question question number 8 for a transistor alpha dc and beta dc are current ratios then the value of beta dc minus alpha dc upon alpha dc into beta dc is so what was beta dc what upon what ic upon ib and alpha was i see upon ie okay so i have to go to beta minus alpha upon alpha into beta is really simple thing आप एकान करो इसे से पहले बीटा कामन निकाल लो बीटा कामन निकाल ले तो वन मैनेस अल्फा वाई बीटा बीटा करना पड़ेगा आपको अल्फा इन्टू बीटा कैंसल आपको मिल गया है आप यहां से हमको क्या चाहिए हमको नंबर चाहिए यह रेशो है नंबर तो हमको अल्फा और बीटा दोनों ही नहीं चाहिए एक्वेशन में मैं। चाहरा के सबस्क्राइब टानंवरं तो इस विए बीटा पिज़तिन नंबर तो इस बाए बीक्वेशन नूमड फॉट इस लुट पर पर मद लिड़ कुछा मेन सा थे पूरिड़ नबर पोन डिड़ पोन वे पूर्पन डिड़ सा सबना एंप लिकार वान मानने क्या पान फॉ पॉन अप्याना टौन साथ कि एक ऴे रह वन इनकांग हम फॉन एंफ सब्डीर सबस्क्ता एंफ तए ड़्पन दो ज़ल वन माइनस वन प्लस अल्फा अपन अल्फा वन वन कैंसल अल्फा अल्फा कितना वन तो देश्व क्या गया वन तो देश्व इस वन आप्षिन नमबर एग कि नेक्स्ट्राइब रखना ऐसे क्वेश्व करना था बीटा माइज अल्फा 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 इंटू बीटा पहले वहां से हमने बीटा कॉमन निकाला पॉर वहां सिंपल रिजन प्यूकि यह पहले ही पता होना चाहिए कि अल्फा पॉन बीटा पुमिल सकता है अल्फा पॉन बीटा वन मेनस अल्फा तो सिर्व वह यहां पर सब्सक्रीट करोगे और उसको स्वल करोगे यूट प्रेश्य एस वान नेक्स्ट पॉस्टन अब इसके आगे कुछ थेहरी कोश्टन आएंगे फोर्टो डायोड इस डिवाइस मैने खल बताया था पॉर्टायोड नर्मली ऑपरेट अंडर रिवर्स बायस तो फॉर्टो पॉर्टो अगें पॉविंग तो नेक्स्ट पॉस्ट्ट पॉस्ट्ट तो फोर्टो डायोड इस डिवाइस विच इस ऑल्वेस ऑपॉर्टेट इन वीवर्स बायस तुदं सेवेंटीं टीटी नेक्स्ट कॉस्ट्टन अभी ऐसे कुछ पॉस्ट्टन जो है वह हमेशा मैंने बताया था सेमिकंडॉक्स में मैंनी कॉस्ट्टन सब्स्टेरी तो उस पर फोटन इंशिरंट होगा और लाइट को इमिट करता है तो वहां से फोटन इमिट होगा तो एरो हेट पर ध्यान देना वैल बाइद वे आप डू यू नो वाट इस स्टिमाटिक सिंबॉल ऑफ पी इंग्शन डायोड तो यह जो ट्राइंगल है ना इस ट्राइं लाइट इमिट करेगा तो एरो कहां आएगा वार की तरफ रही तो ऑप्शन नंबर भी खतम और ऑप्शन एक इसके लिए है ऑप्शन एस फोटो डायोड गुड तो यहां पे क्योंकि हमको लाइट इमिटिंग पूचा है तो ऑप्शन नंबर भी नेक्स कोश्चन विच ऑफ दो फॉलिएंग लॉजिक गेट विच लॉजिक गेट प्रोडूसेश लोग वोल्टेज वेन एनी वन अप्ट इंपूट इस हाई तो सबसे पहले आप लॉजिक गेट होता क्या है हम वो समझ लेंगे और सारे टाइप के लॉजिक गेट कवर करेंगे तो लॉज लॉजिक डेट मतलब यूजिक गेट मतलब यूज पर नाव इंटर दिजिटल अपशना में मतलब यह और तो सिगनल है यह उर्ली ओंडेल विए नहीं है simple either you have some signal or you don't have right अब जो हम बोलते हैं either you have some signal if you say that you have some signal अब digital electronics में signal होना उसको बोलते हैं हाई मतलब one और सिगनल का नहीं होना उसको बोलते हैं लो मतलब zero remember यह जो सिगनल में रॉकिया है तो इलेक्ट्रोनिक्स में यूविल सी देना टू टाइप्स आप सिगनल वन इस अपोर्स यह कंटिनूशली वेरीं साइन वेव है इस अनलोग सिगनल मतलब क्या मतलब zero value से maximum होगा फिर जीरो होगा फिर जीरो होगा और डिजिटल सिगनल में यू है इधर यू है वो संथिंग और यू हम नदें आप जब मैं वोल्ट यू आँ यू हना शुक्त की बात नहीं कर रहे हो सकता है पांच वोल्ट हो सकता है 25 वोल्ट हो सकता थर्टी वोल्ट हो है उसको बोलेंगे one नहीं आप सो बोलेंगे zero right so when you have something at the input it will be always दिटेट बाई वन नथिए बाई जीरो गुड देन डिजिटल एलेक्ट्रोनिक्स में वाट्यू है वेस्ट नॉर्मली आपके पास एक सर्कृट है जिसको लॉजिक गेड़ गोलते हैं लॉजिक क्यों गोलते आप तो यहां पे यू है वान और तू इंपूट्स आपके से ल अब डिपेंडिंग वन ऐं इंपूट्स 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 क्या क्या दिया है और यह एक आउट्पूट्स है यह इन्पूट्स को सकता है कि दोनों इंपूड हो मतलब दो नहीं को तुम्हें सप्लाइब वोल्ट नहीं वन मतलब वोल्टेज पाच वोल्ट दस वोल्ट कुछ तो है नॉन जिए वन अब आउट्पूट आउट्पूट क्या होगा तो अभी ऐसा है कि अब आपने कंजंशन निगेश निगेशन ऐसा सब सीखा होगा तो वो मैथेमेटिकल लॉजिक डिसाइड करेगा कि आउट्पूट पे क्या आने वाला है आउट्पूट हाइब होगा कि लो होगा डैट इस वाइट इस वाइड लॉजिक गेड़ तो दो आउट्पूट ऑफ दिस सरकेट इस गीवन वाइट मैथेमेटिकल लॉजिक गुड़ तो अब हमारे पास वी हैं अराउंड सिक्स उसमें से पहला सबसे बेसिक डेट है नॉट गेट नॉट गेट करता है वाट दियु में निगेट उल्टा करना उल्टा करना और व आउट्पूट है तो यू है वान इन्पूट और वन आउट्पूट नॉर्मली इसका सरकेट सिंबोल होता है ऐसा अगर आपने इसको जो भी इन्पूट दिया यह उसका उल्टा करके आउट्पूट देता है वाई एक्वल टू एबार है हम इसको लिखते हैं जब हम प्र मतल्ब इंपूट पर क्या है और आउट्पूट पर क्या है इन पूट पर है है तो आउटपूट क्या होगा लो इंपूट पर लो एड और पुलब ऑधा ह murt पूट करता है कौने फूट साह रिए सम .. बासट करता है Fairy नुगेशन रिक इन्पूट वन हूट पूट 0,0 वाद इन नो न दूसरे टाइप का गेट है और गेट आफ और गेट को सिम्मोल इकली यू बेसिकली डिए देट इट इस और अर गेट में होते है दो इन्पूट थो इन्पूट थो ने वन आउट पूट तो यू आप इसका च्रुट टेबल आपका शिंपल अधिशन एंपूट इंपूट भी और आउट्पूट वाई कि नाइनगी दूनो इंपूट 0 पता हमने डूनों पुछ दिया है नहीं पहला है दूसरा है दूसरा यह दूसरा नूसरा है और सौन सफोर लो-लो-लो-ह घिड़ो है और फाय एंड फाय जिरण तो यहां पर बहुत सिंपल है मैंने बता दिया मैथमेटिकल एक्प्रेशन तो एंडिशन जी रो वान एंड वान प्लस वन यहां पर टू नहीं लिखते यहां पर वन लिखते हैं तो आपके पास और गेट में और गेट में आउठ्पॉड हाः होने के लिए कोई भी एक इंपुड दोनों भी चलेगा जार मिनिमंगं वन इंपूड बी ऐख ऑल्ल damage म वन इंपट शुड़ वी ऐख दोनों लो ओनगे तो ऑटूड उप ट Korea अग्या चोगिटि था नाट इस एंड वे यह ता gown एंड करते हो दी शेयप से यहां पे दो इंपूत नो है तो ए इंपूट बी इन पूत अट को यह इन वाइड है तो बी इंपूट 0 0 1 0 0 1 1 1 0 1 0 1 0 1 0 0 0 0 0 0 0 1 तो इसके ऑपुट इस ने आउपूट इस हाइए एक बोट बोटें पूट आप तो आउपूट आउपूट वन तब होगा जब दोनों इनपूट वन वह न होगी एक भी 0 वहा तो और पूट इस जीरो यह इसके बाद का क्यों गेट वह वो ते हैं नौर गेत नौर मतलब नौट ऑफ और नौट ऑफ और मतलब पहले और किया फिर उसके आउटकल को नौट कर दिया तो दो इंपुट यहां पर आउटकुत आया यह आउटकूड का इन्मर्जन वह गया नियाशन हो गया इसको सिंप्लिपाइट तरीके से दिनुट करना है अगर दो से ये और गेट के आगे सरकल लगा दो तो यह बंगे आपका नौरगेट ईसमपल है और उसका बार करना मतलब यहाप घर नहीं इंगेट करना होता है तो जब भी बार लिखते हो जैसे यहाँ पर लिखना था बाहर करना ऑगे में पास हैं ए युदा करेंगे हम लोग पहले ऊपले युन 001 111 और क्या गरता है एड करता है तो Zel 11 and यह आपने क्या किया और के बाद क्या लगाया नॉट नॉट क्या करेगा उल्डवाइगा उल्डवाइगा 100 0000 तो नॉर गेर इस in which output is high if and only if both the inputs are low जब दोनों लोंगे तो ही मिलेगा उसके बाद आपके पास आगया नाइंड गेट में यह एंड का नौट है तो इसको भी दिनोट करने के जिए डी स्ट्रॉक्चर लो आगे संटलों कर दो यह होगा उसका संटेट सिंबल तो आपको पता होना चाहिए इस वाट एंटो बीका बार पेट वाब इस्ट्रूट टेबल ए भी य एन वाय का बार 00102011001111111111111 जिरो खने के लिए नाइंड गेट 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 इन विच आउटपूट आउट पूट इस लोग इस यह एंगे अउनृट बाद और पूट आय तो जब दोनों इंपूट इंपूट्स हाइं होनगे only in that case output is low otherwise it is always high और है आखरी है आखरी टाइप का गेट है एक्सक्लूसिव और अब एक्सक्लूसिव और के लिए हम इसको शॉर्ट में एक्सा और भी बोलते हैं एक्सार गेट एक्सक्लूसिव और इसको डिनोट करने के लिए आप कुछ नहीं करते हो और इसको डिनोट करने के लिए इसका यह आता है यह प्लस बी लेकिन इंसाइड सरक्ल को लिखते हो सरकल के अंदर इसका तुटेबल देखोगे ए बी वाई 001 01 01 01 01 01 तो यहां पर दोनों इंपूसें टाइब के वो तब आऊपर जयरो तो आउट पूट एस लो बत जड़ो इस बोर आफ जेरो इल्फोट और आप देखोगे जाएब है अब रहे अग आप्युक्र आपक्या करें धूट आफ दो आपट ऑफ सरी आफ हो तो दिस एक्स्वूजी और गेट जिए यह गेट है इसमें से तीन गेट को बोलते हो फंडामेंटल को नॉट और एंड यह तीन है फंडामेंटल मतलब बेसिक बिल्डिंग ग्लॉट ऑफ डिजिकल सरकेट बाकि जो है नौर और नैंड किसे बना नौर और और नॉट से बना ह और यह दोनों यूज करके बना है वह हम एक्जैम्पल में देखेंगे उसका थोड़ा साब कॉंप्लेक्स सरकृट है वह हम देखेंगे बाद में तो अब कमिंग बैक यह विट्ट लॉजिक गेट प्रोडूसर लो वोल्टेज वैन एनी ऑफ दे इंपूट इस हाई मतलब इंपुट पे दोनों में से एक वन या दोनों वन दिखा तो और पूर्ट क्या चाहिए लो गांट तो कों सा ऐसा केस था जहां पर वेन यू सी वेन वेन यू सी था ना कोई रिक केस था कूंसा के सासल कर सा था नौर नैंड यह तो नैंड है इधर है इस नैंड पॉस्टन क्या था पॉस्टन यह था जब दोनों या फिर दोनों में से एक इंपॉट हाय होना चाहिए इस भी है इप दू है अपने आप वेक्श है विच लॉटिंड पॉर टीज वें आप इंपॉट शाइव यह nai यह ये इन पुट हाइब हो तो आउटप इतना है लो कोई भी यहां पे अहाइड यहां पे दो यह कौण सा गेट था नॉर ऑको ऍट्राइव सौइब ऑप्शन नंबर वी प्र टूस ओल्स वेश्चन तो पहले तो अभी टूट टेबल से करेंगे बाद में एक दूट है उसके लिए आपको टूट टेबल की जरुबत नहीं है लेकिन अभी यहां पे यूशुट नो ए बी और नौर के लिए क्या था नौर के लिए क्या था था वाइक वर टू ए प्लस बीका बार रहे काम करता ह है था आपको पहरे लिए प्लस बी सिंपल जीद अगर खेंगे लिएुट अप्लस बीए उसके बाद भई टूट अवाद करता आप आपको यह संपल जीडो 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 एट इस 0 0 1 1 0 सिवेंस कोई मैंने अगर नहीं करता तो डूटन उन इस वन वं प्ल्स प्लस next question तेरी यह बागी का थेहरी युवाश्ट अल्रडी नौ अल्वाट पूस्टन सींपल क्वेश्टन है पॉराट ट्रांजिस्टर दा करन्ट रेशो अलपा डिसी अलपा डिसी आपको दिया है सिक्स्ति-नाइं बैसेंटी लेजन सस्टी-नाइँ बैसे अबॉच्षा यह इıe कि आपको पता है बैस आपना माइनस अलफा ये कितना है 69 by 70 ये कितना है 1 माइनस 69 by 70 मतलब 1 by 70 69 by 70 अपन 1 by 70 मतलब कितना आंसर 69 अप्षिन नमबर सी इस्टीमली सिंपल कोश्चन वे ओल ओनली वॉंटेट तो नो कि फॉर्मुला याज है कि नहीं हमला याज है ओग्या कुश्चन सौर्ट इसके अगेंस में वो जो पहला कुश्चन था दूसरा कुश्चन था बीटा माइनस अलफा आपन अलफा इंटो बीटा वैसा यूपन एक्सक्ट नेक्स्ट कुश्चन दा आउट्पुट एक्स आउट्पुट वाइक्स बुला है हमने वाइव बरता है और लॉजिक टेट शोनिंट फिगर विल भी तो हमारे पास एक लॉजिक गेट है अलग काम करते हैं हमेशा ऐसे कुश्चन को ट्रूट टेवल से पहले स्वाल करो मैं आपको शॉटकर भी बता हुआ लेकिन सबसे पहले इस तो हमारे पास दो इंपुट है और बी और हमको आउट्पुट है एक्स अब ऐसा है अगर यहां पे जीरो और जीरो होता जीरो इंटो यह क्या है एंड क्या करता है करता है करता है तो awakis चुट नो जी रहे जीरो जीरो उसका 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 नीकेशन मतलब वान वान को लिफर गया जीरो तो कितना गया जीरो तो यह जब जीरो था तो यह भी क्या है जीरो है वेरे गुड दैन अगर आपने यहां पे फरक पड़ेगा नहीं वैसे वान जीरो कर दो तो वान जीरो कर दो यह जीरो और वन कर दो इनकी बात है वान जीरो या फिर जीरो वान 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 के लिए ओनली फॉर वान वन और वन के लिए इट विल भी वन एंट वान उसका निगेशन जीरो उसका निगेशन वान और वान वान व उससे घर आ टंट इसान आ तो यूविल शी नीट के प्रिवेस एक्जाम स्केश्चन और सीटी के रहार मोर और लेस्ट से मिलर से पूछन का थोड़ा सा चेंज होता है इन टाइप शेमी कंड़क्टर विच अब फॉलोविंग इस प्रू पहली बात तो पहली बात तो ट्राइवलेंट हो नहीं सकता होगा नहीं बचा पेंटावलेंट और एंटाइप में मैजॉरिटी कोन होता है एक रॉन मानरी गोन होता है वोल तो एंटाइप में होल्टा मैं और टी एंटलन इंटल इंटम्स अडोंट्री अगला कॉशन a pink junction photo diode is fabricated from a semiconductor with a bandgram of so point five ee it can detect a signal of wavelength so watch interesting question head the sub should know what is the meaning of detection detection मतलब क्या अगर आपको बेसिक्स याद होगा एक रिमेंबर समी कंडुक्टर्स में यू है यू है वैलेंज बैंड यू है वैलेंज बैंड यू है वैलेंज बैंड यू है अल्मोस्ट फूल एक जीरो डिग्री जीरो के अल्मोस्ट एमटी वह दिएक्शन देखो होता क्या है पोटन मतलब क्या है एनरजी है और आपको याद होगा वैलेंज बैंड के वैलेंज बैंड के टॉप से कंडुक्शन बैंड के बॉटम तक हमने इसको बोला था बैंड गैप या फिर फॉर्वर्ड और विड़न एनरज अब डिटेक्शन मतलब क्या मतलब यह पी इंजंक्शन डायोड तो फोटन जब आएगा फोटन के पास क्या है एनरजी है कितना है एचनू अगर एनरजी और फोटन हैपन्स तुबी यह फोटन का एनरजी अगर ग्रेटर बैन और इक वर टुवा बैंड गैप इनरजी और फोटन इस इधर ग्रेटर और एक्वल टू बैंड गैप तो क्या करेगा यहां से एक इलेक्ट्रॉन तो उपर भेज़ देगा मतलब अगर फोटन अनरजी कम है तो कुछ नहीं होगा नो एब्सॉप्शन बट इस ग्रेटर दें और एक्वल टू बैंड गैप अनरजी और फोटन इस एब्सॉप्शों किसने ले लिया इलेक्ट्रॉन ने ले लिया और कहां गया कंडॉक्शन बैंड में इसी को आप सिंगल आइटम के लिए आइनजी बोटे एक इलेक्ट्रॉन को फ्री करने के लिए कितना एनरजी सेम चीज़ है सिद यहां पे इन ट गाहां था पहले और सी नेट्री और यह एनरजी इलेक्ट्रॉन का गया कंडॉक्शन ऐसंट लैंग didnt व्यूज़ इब्सॉर्ब हुआ एलेक्ट्रान को ओपर बेहर एलेक्ट्रान होगा हम इस इलेक्टर में लेंगे और इसकर प्रेंट मेजर कर लेंगे तो पोटोन इसे टो बिक्टेक्टेट तो डिक्टेक्ट होने के लिए कंडिशन क्या चाहिए एनरजी किस्ता फोटान का शुट बिग्रेटर देन और एक्वल तो एनरजी ऑफ फोटान पॉर डिटेक्शन पॉर डिटेक्शन एनरजी ऑफ फोटान शुट बिग्रेटर देन और एक्वल टू तो ग्रेटर देन और एक्वल टू लिग्लो बैंट गैब बैंट कितना है टो पॉइंट फाइल एक्वल्ट लेकिन एलेक्ट्रान बॉल्ट इलेक्ट्रान वोल्ट इस नॉट एसा उनिट अगनेशी बोट इसाए रजी नूल जूल में तुकि वेवलेंट थंको चाहिए एंस्ट्रांग में तो हाव दू पन वर्ट मैंटिप्लाय वाई बाई बाइ तो यहां पर टेन पार माइनस 19 आएगा गुड़ देन देन यू शुद लो या फिर और एक तरीका भी है शॉटकट वें अल्सों देर एक इंटु सी या तो आप 2.5 एवी को जूल में कनवर्ट करो या तो एच इंटु सी वाट इस दिमेंशन दो एच उनिट एच उनिट पता है मैं पूछ रहा हूं सिका यूनिट क्या है वट इस एनरजी जूल वंट मीमें तो जूल मीटर ने इलेक्ट्रोन वोर्ट में लेके जाओ आपके ओपर मैं में इस इस यॉर कॉल आपको डिसाइड करना है कि कैसे करना है तो लैमडा लैमडा शुट बी लेस दैन और इकूर टू कि लैमडा शिप्ट करोगी एच्छी अपॉन अब ये 2.5 का पॉइंट आदो 1.6 का पॉइंट सॉफिट लाद छैडिन जिवह लोगोइंट ऎनप योगोड़ दिण तोरौ गाल यॉट सॉट भॉट अवर गालिए 6.63 लिसे टो तया फोर बंक फावर अंड गॉट बावर मायन थी ता,' ौ। प्लस एट मीटर पर सेकंड तो यहां गया अपन पावर पोर इन पावर माइनस 19 गुड अब शॉल कर लो वाट यू विल गेट इस सिंपल है वाट इस सीवाइब पॉइंट से भी ज्यादा सिंपल कर सकते हो शुड नौ आल वेच रिमेंबर शिक्स पॉइंट इन टो तरी इस त्वेंटी जिए तो शिक्स पॉइंट सेंट टो थी इस रॉफ रुफ लुफ ली ट्वेंटी तो है 20 है वाट इस 245 राइट फाई तो यह 5 आ गया तो शिक्स प स्वी इंटो त्री इस 2020 पर पूरे स्पाइब तेन पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स और यह उपर आके प्लस 19 माइनस कितना सेवें मत्रब आपको पता है यह में में है आपको बता है में स्ट्रॉंग में जाने के लिए क्या चरते है आइटम टना एंग्स स्ट्रॉंग हां तो प्र शाद प्र संस्ट लागा शेए और यह सुथ अफ बटेन पार हैं टावर माइनस तक आंग्स स्ट्रॉंग येस तो वेवलेंद क्या होना चाहिए लेस दैन और एक वर टू फाइल थाउजन एंग स्टॉम हमारे पास एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें फोर थाउजन एंग स्टॉम है तो वेवलेंद शुट भी लेस दैन और इक्वल तो 5000 एंग स्टॉम यह ज्यादा है जी नैनो मेटर है और यह भी नैनो मेटर है तो आप्शन कौन साहेगा तो वेवलेंद 5000 एंग स्टॉम से कम होगा जितना वेवलेंद कम लुक जितना वेवलेंद कम उतना एनरजी ज्यादा तो इन्वर्सली प्रपोर्शनल होता है वह याद रखना तो यह था क्वेशन नंबर नाइंट next question for detection क्वेशन चा प्रटन का ने बैंद गप ज स्टॉम प्रीज कर तो जॉम ने रखन चॉम प्रिय OT ट्रफ इwn कर पास एक प्यूर सिलिकॉन है मतलब इंट्रिंजिक सेमी कंड़क्टर है कितने टेंप्रेचर पर है 500 केलवेनी पे एक्वल नंबर ओफ एलेक्ट्रॉंस एनी एंड एंड फोल एनेच कॉंसेंट्रेशन तो दोनों का इलेक्ट्रॉन और होल कॉंसेंट्रेशन पर मीटर क्यूब कितने तो अगरे लेलिया उसमें वन मीटर क्यूब का वॉल्यूम ले लिया तो उसमें कितना वनक्राइब चैन्पार और आगेवग है यह अब इंडियम कर रहे हो हो गाल तब आपनेकर अपने करें था मिर्ट को अफैकर आई अग्या स्टीन अचली इस टो पॉल्स टो फोल्स टो फोर पॉल्स टला है तो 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 यह तो तो नोप स्टिन हो से हो गाँ पार 22 हो गया then the dope the semiconductor is off to the dope semiconductor है वो वो एंट टेप है विद एलेक्ट्रोन कौन्सेंट्रेशन इन पी टाइब एह विद एलेक्रान कौन्सेंट्रेशन सम वैल्यू सम वैलू युर बूय तो पीटाई दैज चाहिए अन्डियम इन्डियम इस विच थैक आप मैलि आपका रुसक से तो फिर्स्ट आप आपके पास नंबर ऑफ एलेक्ट्रॉंस और नंबर ऑफ होते हैं इसको हम इन जंपर दिनोट करते हैं तो नंबर ऑफ एलेक्ट्रों एंड नंबर ऑफ पोल्स तो हम बोलते हैं और यह नंबर कितना था पहले के इसमें 1.5 इंटो 10 पावर 16 पर मेटर क्यों रइक देन डोपिंग के बाद डोपिंग के बाद अब देखो राइडिया इस यह याद रखना डोपिंग के बाद एन फिर इनटो और आओ पॉर्थ तो अनबर है इस यहां पर लिंटो अन यह मतलब ऑल्थ नोवक्त स्कूएर स्कूर में अन दिंटो था ना अकें फूल्पिंटल यह मतर्म मतर्न श्कूर और रहे हैं ते ने करना पड़ेगा तो याद रखना यह जो करना ही नहीं यह पहले क्या था प्योर सेमी कंड़क्टर था प्योर समी कंड़क्टर में नंबर ऑफ एलेक्ट्रॉंस एंड नंबर ऑफ होल्स आर सेम इसको डिनोड किस्से करते है नमेर और टोटल नमर ओव चारजजेस्ट एनुक्रोगे होई करोगे ना टोटल नमर और दोनों मिलाके तो अनौटिपलाए वाय एन लेकिन एंटे को क्या बोला है एना एव यह एंट्व क्या बोला है एंन आ एदिर प्लियर इंटिक में होल्स वी है एलेक्ट्रॉंस है लेकिन एन था एन एच भी था एन ए तो एन ए स्क्वेर यहां से फॉर्मिला बन गया हमें पूचा गया था हमें पूचा गया था हमें पूचा दोपिंग के बाद क्या हुआ पूचा लोपिंग के बाद नंबर फोल्स पॉर पॉइंट फाइफ इंट पाइट बाद पता है लिए तो आएगा तो एनी मिल जाएगा तो एनी कैसे वां करोगे विल फाइंड नंबर ओ यॉफ एलेक्ट्रॉन कंसंप्रेशन बोलते हैं इसको एन आइस्वेर अपॉन एन ल इंटो 10 पर 16 और उसका स्कुयर करना है इसका स्कुरर करना है एक टिन है निया नहीं इच 4.5 पर 12202, what is 1.5 कर स्क्वेर 1.25 एंस दिन पर 16 जा स्क्वेर 32 फोर पॉइंट फाइब बिटीट तो फाइब गवन जा एंड तूजर को अ वट इस वन बाइटू जीरो पॉइंट फाइब और उपर इतना है ना है नीच्चे इतना है निसे इतना है इंटू टेन पावर नाइन तो इलेक्ट्राइब का कॉंसेंप्ट्रेशन पाइब नाइन तहां पे है ऑप्षिन नमबर बीने क्योंकि पता तो पहले से था कि यह प्रीटाइब बनने वाला है अधर एंटाइब तो आता नहीं रहीं तो आपका आगया भी टीटाइब हैविं लिए टॉडेशन पाइब नाइन कार मिल्टर क्यों तो हाव दिए गे टूडिस फोमिलाई सिम्बल कुछ नहीं नहीं अन्योर एफ नेच्प लॉडिप्लाइब कर रहे हो तो एनाय स्क्वेर आ गया थैन नेक्स्ट कुस्टिन अग्स्ट कोस्टिन नहीं पाइट the N N N. वोच टो फॉजिसरिव जोग, लोग फॉजब नेक जाए टो एंपी जनेकर तो पॉजिव गया पॉजब चालिडिट व्हूजुब टो व्हूजूग जुद अ चॉजदिव देखने को सबस्टरीट न यंट जानेकर और जानेकर टो फॉजब फॉजदिव टॉजब कुछ नहीं से पूछा टर्मिनल्स कैसे कनेक्ट किये है कुछ नमबर 13 13 जो भी होगा 23 नेक्स्ट कुश्चन और गीवन सरकेट और पी एंग जंक्शन डायोड विच आफ दो फॉलोइंग स्टेट्मेंट इस करेक्ट तो सबसे पहले यह पता होना चाहिए यह है यह ट्राइं हो दो पहले ईंगी पर अफाटन टी परांट स्टी श्onnenट अपरांट भाट झाला बिसकि तो अगर नहीं करता तो फिर जितना यहां पे वी है है उतना ही यहां पे ड्रॉप होगा विकाज वी वल टू आया दूसरा रिजिस्टन्स है तो वाट इस ड्रॉप ऑफ पोटेंशियल अक्रॉस आर इतना है वी ड्रॉप पोटेंशिल अक्रॉस आर इस वी तो ऑप्शन नंबर जो अगे है जो तो कुछ नहीं है कोशन नहीं रि शिप जान देना ऐसा कर दिया तो फिल प्रॉप नहीं रिवर्स बाइस मतब सरकेट कंप्रीट हुआ ही नहीं तो इस वा ही नहीं तो इस वाद इनए नहीं अगला वेंग्ला वेंग्त कॉस्टन्स पीक वल्टेच इन आउटपू अट्पूट ओके आपट अट एप्ट सिगनल विताउट फिल्टर इस 10 वोल्ट दडीशी कंपोनेंट आप दो आउट्फूड वोल्टेज तो यूशुड नो पता होना चाहिए कि वाट इस हाफ्वेर रेक्टिफायर वाट इस फुल्वेर रेक्टिफायर तो मैं फटा-फट से आपको बता रहता हूं हाफ्वेर फुल्वेर रेक्टिफार होते क्या है और कहां यूश करोगे तो ऐसा है यहां पर जहांना चाहिए नॉर्मली नॉर्मली हमारे घर में जो अप्लाइम से क्लूब्स नॉइस करते हैं इंक्लूडिंग एक्स यॉज रेन नॉर्मली वर्कॉन डीशी सप्लाइब और तो इस प्रोसेस को दो प्रोसेस अब करते हैं तो इस प्रोब्लम यह है कि सप्लाय आता है 220 वोल्ट और कुछ इंस्ट्रूमेंट वोर्ट करते हैं तो आपको step up या step down भी करना पड़ेगा सबसे पहले आपको दिखाएंगे ट्रांसफॉर्मर का मतलब इतना ही था कि युदर स्टेपिंग अप और स्टेपिंग डान फिर अगर हाफ्वे रेक्टिफिकेशन है तो हाफ्वे रेक्टिफिकेशन में आप एक सिंगल डायोड यूज करते हो मैं पूरे सरकिट आए मैं जाओंगा नहीं क्योंकि टेक टाइम तो इन्पूट और आउट्पूट वेफार्म प्लॉड करके देख लेंगे तो ठीक है थोटा सा कम्प्लिट कर देता हूँ इसको बोलते हैं लोड लोड रोड राजिस्टंस मतलब क्या कि जो भी इंस्टुमेंट आप यूज करोगी मिक्सर ग्राइंडर हो उसका रिजिस्टंस होगा टीवी सेट हो उसका रेजिस्टंस होगा इन सब को बोलते हैं लोड मतलब जो डिवाइस करने वाले हो उसका डिवाइस कुछ भी हो सकता है तो अब यहाँ रखना यहां पे इंपुट पे इंपुट पे क्या है पीकों करेंबर आ के हमें अब कहीं टैने के मेर्ट नुट एंपुट फे इंपुट ट्रांस्फ़ार्मर इस अब अब दोटड़ में इस input to your device, output of transformer, यह primary coil है जो input होता है, यह secondary coil है जो output होता है, तो transformer का output is fed, किसको fed किया device को और डिवाइस को फेड करने से पहले क्या लगा दिया अब इसमें होगा क्या यह जो आउटपुट वेव है इसका ट्रांसपोर्मर का यह क्या है ऑल्टर्णेटिंग है अल्टर्णेटिंग है मतलग ऐसा है कि अरग कुछ आँए हमको चाहिए क्या था डीसी वाट दी इसी दीसी मतलब और नेगेटिव तो आना ही नीच चाहिए फ फॉल्ट फॉल्ट इस वाल इस डीशी वॉल्टेज जो मिलता में ही है डारेक्ली फेल्टर फेल्टर थरकित लगाना पड़ता है हमें कोशन में बोला तो फिलाल बेशिक समझ लो पहले तो द्यान यहां पर लाएगा तो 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 अब जैसे ही याद रखना यह इंपूट क्या है एक मतला फॉजिट्फ नेगेटिव थो करन्ट पॉजिटिव ड्याइप साइकल में यह फीर फिर क्या है ologists तो जब इन पुट्ट क ने Кuschण हो गाएप साउक्ल थी क्या फोजिट्टिव वी हो गया यह होता है पी होता है पी इस पनेक्टटब यह लुट से पास होगा कहा से फास होगा जोड मीलेगा आउट्पूट पे उलेगा आउट्पूट पे वोल्टेज मिले लेगा देन जब इनिपूट का सांत पो प्म बीडिव मतलब और सिट्सक्ट उपन सुट्स साब जानी गारँ जालěघा नहीं तो और पूट्ट Distic होगा नहीं तो नेगेटिव हाफ साइकल के लिए यू है नाथिंग इस देर फिर अगले पॉजिटिव के लिए वापिस से यू विल गेट ली और नेगेटिव नहीं तो हमको चाहिए क्या था हमको चाहिए क्या ऐसा ऐसा ग्यूफ सब्सक्राइब को मिल तो नहीं पाया कॉंस्टन तो नहीं है लेकिन कम से कम नेगेटिव नहीं हो रहा है और एज यू कैन सी इन्पुट पे पूरा वेव है आउटपुट पे आदा ही वेव है इसको बोलते हैं हाफ वेव रेक्टिफायर और इसका जो आउटपुट होता है सब्सक्राइब मोटरु इस पाल से नहीं है नहीं है इस उन्हूंट इसüşट पोलिटेंग फिर फिर बोल्रेंगद उक्टिक यज में हो धिस इस इस इन्यौः इस ना पता होना आघा है एन गहिंग तो लेकिषए आपको बोला है फिकwowORT एक टीज तो दो पीक वोल्टेज तो पीक वोल्टेज आउट्पूट आउट्पूट आफ वेव डायोड एक्टिफ फाइर फेड वित इसके था साइन वेगो किया था विताउट फिल्टर की विट्टर काम क्या होता है इसको स्ट्रेट करना इसको फिल्टर करना वैसे है जो बीसी मिलना चाहिए था उसमें एसी रहे गया थोड़ा सा अटाओ उसको बोलते फिल्टर सरकेट इस टाइप फिल्टर सरकेट इस केपासेटर फिल्टर लगा देना काम हो जाएगा आपका हमको बोला है कि नहीं लगा ना है ठीक है नहीं लगाएंगे फिक इतना है तो दीसी कंपोनेंट ऑफ और बोल्टेजेज इस डीसी कंपोनेंट अब आउटकूड मतलब यह पूछा है इतना पूछा है वाट इस लिए तो अगर आपको यह चैप्तर याद पहला ही टॉपिक उसमें एक स्टेंट अवे सिम्पल सब करूला लिखा था था आओ पता होना चाहिए यू शुद नो वार्क इस डीसी वी जीज़ो बाइ पाई पाई उसमें एक स्टेट आवे पाई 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 यू शूट नॉट नॉट इस वीपीक बाई पाई पाई तो टेन अपाई आप्षिन नंबर यह और आंसर इस पर उसके पीछे का थेरी इस तेरी इस गुट गुट अब क्योंकि हमने हाफ वेव रेक्टिफायर की बात कर ही ली आपके पास ही उसका तो कोई प्रॉबलम नहीं है यह तो रहने वाला है यह रहां पर सेकंडरी दिए सिर चेंज ऐसा है कि यहां पर एक डायोड लगा दिया तो यूआ दायोड है और वन डायोड दाउन हीर आशा है लोडायोड हे लिए टृता है आंड विडी टू और इसको बोलते हैं सेंटर तक इसको बोलते हैं और इसका एकजाट सरक्रिट आपको देखना पड़ेगा एक बार तो यह ऐसा सेंटर टाप होता है और इसको यहां से जंपर के फूर उपपर कनेक कर देते हैं यह है लोड लोड रिजिस्टंस जंपर मतलब वो कनेक टच नहीं होना चाहिए न वायर तो एक वायर है दूसरा कैसे लेकि जाओ तो जंपर डाल देते हैं गुमागर प्रिंसको जंपर और यह सेंटर टैप क्यों बोलता है क्योंकि यह सेकेंडरी सेकेंडरी को सेंटर पर इंपुट पे तो पूरा ही वेव है देन सिर्फ आउट्पूट पे क्या हो रहा है वो देख लिए जब इन्पूट यह ए पॉइंट ए बी पॉइंट जब इन्पूट साइकल पॉजिटिव हाफ है तो यह होगा पॉजिटिव और यह होगा नेगेटिव मतलब पी टाइप ओफ डायोड डीवन इसकनेट टू पॉजिटिव एंड की तो तो डीवन क्या हो गया तो कौन करेगा इविवन कंदक्ट करेगा और करेंट जाएंगा यहां से तो यहां पर वोल्टेज मिलेगा वोल्टेज मिलेगा अग्ली सैकल में मतलब मतलब इंपुट की नेगेटीव सैकल में ये कौन होगा नेगेटिव ये को जाएगा दायोट डीवन क्या हो गया रिवर्स बैस लेकिन दाइव डी-2 ओर बायस क्योंकि ये पी है ये एन है को पी ग्रेंट तो पो ऑजितिव एन कनेक्टिट टू नेग तो करेंट जा रहा है कहां से जा रहा है लोड जा रहा है तो लोड पे करेंट बतब लोड पे लोड बतब क्या आउट्पुट तो वापस से वोल्टेज भी लिए फिर अगले पॉजिटिव साइकल में वापस वही स्टोरी डीपीट डीवन फॉरड बायस दीटू रिवर्स अब लें निगेटिव में दीवन दिवर्स बायस दीटू और वायस तो दू यू सी यू है आउट्पुट फॉर कॉम्प्लीट वेव तो पूरे के पूरे वेव फुल वेव के लिए आपको रेट्रिटिटिकेशन मिलेगा तो डिफरेंस क्या है डायोड का एक में एक डाय नेक्स्ट कोश्चन ना जीनर डायोड कि यूना वाट इस जीनर डायोड है ओके तो कल हमने बेसिक थेरी देखा था इफ्यू रिमेंबर हमने देखा था जारें स्थिकश्यों अप् peee इंग जंक्शन डायोड तो जिनको याद नहीं है वो लहाँ कर लो और अच्छे से समझ लो एक्ट्रोनिक्स में आप क्यर्क्टोनिक्स में क्हरेक्ट्रिस्तिक्स का मतलब होता है आप उप वोल्टेच निहाँ हम लोग यहां पर बсь Ming और तो हमको ऐसा मिलता है यह यह था बैरियर पोटेंशल लाइट तो यह रटना जब तक बैरियर पोटेंशल ओवर कम नहीं होता तब तक करन्ट की वैल्यू बहुती स्मॉल होती है जब हमने रिवर्स बायस किया मतलब क्या किया फीटाइप को एंद से और एंडाइप को पॉज तो यहां पर करन्ट मिलता ही नहीं है कर रहे हो कि हम यूमन्स आदत है ना हमारी करन्ट नहीं मिल रहे और और बड़ा और और ब्रेकडाउन अब यह जो ब्रेकडाउन है ब्रेकडाउन का मतलब बेसिकली है कि हमारा डिवाइज हो गया डैमेज लेकि हम इसका भी यूज सब्सक्राइब यहां पर प्राब्लम क्या है आपके घर में इतने महेंगे डिवाइज होता है और बीजिशन होता है लाइट नहीं है लाइट मतलब वो लाइट कम रोश्णी आएगा तो वोल्टेज कम हो गया अब वोल्टेज बढ़ भी सकता है तो फ्लक्टूेशन मैंने क्या बताया बाइब वरकन इस अप्लाइब फिर तो गया आपके घर का इंस्ट्रूमेंट वोल्टेज स्लक्टूेशन हुआ है तो गय इंस्ट्रूमेंट गया काम से तो नहीं होना चाहिए तो हम क्या करते हैं हम जान बुछ के उस डिवाइज में इंस्ट्रूमेंट में एक पीएंग जंशन डायोड लगा देते पर वोल्टेज से लिवाइज है आएच अपासटिय ऑग करते हो उसको बोलना जब आप एक पीएंग जैंशन डायोड को रिवर्क बैस तो लेकिन ब्रेक्डाउं भाद में विल्ज़राइट और दियूस एस वोल टेश रेगिलेटर रहेटीट को रूटेट को रेगिलिए करने के लिए मतलब अगर अगर एगर मेरे घर में वोल्टेच लो हो गया है सब्सक्राइब करता है धोड़ा सा बहुत करन डेश के पास करन लोगा घृत है। सब्सक्राइब करेंट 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 भी हाए होगा वापिस देए तो अभी आ जाते हैं हम कोश्चन के तो जीन डायोड क्या मतलब क्लियर जीन डायोड क्या है ती एंग जंक्शन डायोड है किसमें ऑपरेड किया अगर आपको याद होगा यह था सिम्बॉल और यह उपर का अगर मुझे बताना है कि ब्रेंट डाउन में ऑपरेड कर रहे हैं तो यहां पर सिर्फ इसका सिंबल थोड़ा सा चेंज अगरी श्रक्शन और प्रेक्ट डाउन रिजन और गया सिस्ताइव तो यहां पर श्रॉप्चर दिखाया है आपको यांपको बता रहे हैं कि यह यूजिंड डिस अंडर ब्रेंट्डाउन रिजन तो इस जीनोर डायोड तो नहीं पुद़ा ऊपर तो नीचे दॉड़ा अ अब कोश्चन पर आजाओ आप कोश्चन में बोला है अजिनल डायोड वोल्ट इक्वल टूट इसका फिटीन वोल्ट है डेट डूट लिखा भी तो सबसे पहला इसके लिए आपको करेंट इलेक्टरिसिटी के बेसिक्स भी पता होने चाहिए आपको अब आपको अब यहां पर आए आए अए यह पार्ट गया लोड पर इसको मैं बोलूगा नोड गया डायोड में इसको मैं बोलूगा आए जैड तो सबसे पहले यू एव एक्वेशन फॉर मतलब क्या पूचा है आए जैड करना होगा तो आए माइनस ल कैसे करोंगे तो वापिस से अधिस्वाइड ये जह जो किसके अक्रास है आपको पता है अक्रास में नहीं सबसे पहले पता होना चाहिए कि पोटेंशाल डिफ्रंच अपर हस पार रॉट इसे थो जीनर डायोड की अक्रोस वूर्टिजेस कितना तो लोड के अक्रोंश वोल टेशना फंदरा फंदरा वोल्ट वेरी गुड देन यह हो गया आपको मिल जाएगा बट यू नौ वी टो आया वी इक्वोल टु आई पार कौन सा आइ एंगों सा आर एल कों सा वी जैड तो आयल कितना बेज़ेड़ बाय आर एल बट वाट वस वीज वाट इस आर वन किलो किलो मत अब पावर 310 पार 310 पार थी तो फिफ्टीन इंटो टैन पावर माइनस ट्री एंपिर तो यह आ गया देखो मिली आ गया मतलब यॉर वाट राइट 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 वागी है वो तो आयल मिला टोटल भी फाइंट पाड़ेगा आप बना पड़ेगा थalgिवां कि मैंने पहले दोनों काम करता है एक्स्टावर रखता भी है एक्सिकरण देता भी है तो यह कित Satan कि अया पर तो ऐसा बिल्कुल सोचने का नहीं कि यहां पर 15 है और यहां पर कुछ करण जा रहा है तो यहां पर 15 के ऊपर ही होगा ऐसा नहीं होता दे भी सकता है ले भी सकता है तो डू नाट भी अंडर वांग कॉंसेप्ट नहीं पंद्रा ना तो पंद्रा प्लस संथिंग मतलब उसके पर भी सकता है तो बहुत तिमिस पॉसिब्ल जैन अब और इस चीज यहां रखना कि यहां पे कितना वोल्टेश है 2020 वोल्टेज हैट यहे जीरो और यह फिख वैप यहां पे कितना वोल्टेज है पंद्रा मतलब यह 0 गैन है और यह हूंचे लाइन है अब जब टोटल करहं आपशवा तूराब टूती ओरंज ततुरुटल कुर अए अध पास होगा तूप्ती से तो अगॉरिंधर गॉरिंवा तो अगॉर्ट इस व्या इन यूर इन था इन र्यालिटी इस ड़िए डिरिवाट इन पॉरिट्थर को तो प्रोट विटावराइ टो विल्टर वीड़ि तो बॉर्टि इस डेल्टा वी 20 यह तुटिए 25 था यह कितना है 15 है और पड़ा होना चाहिए करन्ट ओलवेश लोस फ्रॉम पॉइंट आप हायर पॉटेंट अब लोगार पॉटेंट ऑप यहां पर हायर पॉटेंशियल कौन था 20 लोगार पोटेंशिल कौन है 15 so current will flow from 20 to 15 so potential difference कितना 20-15 और रजिस्टेंस कितना है 250 what is 5 upon 250 1 by 50 what is 1 by 50 1 1 by 5 कितना 0.2 और नीचे 10 छूड़ गया तो पर देलोगे तो 0.2 इंट पावर माइनस वन मतब तो इंट पावर माइनस तू मतब 20 देंट पावर माइनस त्री मतब कितना 20 कितना है तो आंसर कितना आएगा फाइव मिली एंपियर आप्शन नंबर बी नेक्स नेक्स्ट ग्श्टिसन्ड में जंक्शन डायोड अलब फोर्य अपी एंपियर अपर इस अलएव मैंड ऑब मैंड के और आप तो बैड गैप आप आपको बता दिया कितना बैंड इन गयप दिया है बैंड गैप और तू एक्रम वोल्ट तो तू ईविका बैंड गाप टू इविका बैंड गाप है। दू इक बैंड भाइन है द़नीम मॉपनाल ग्रीटियुंट पिछले पार मिनीमम विलंच को सब्सक्राइब पूचा है। तो सेम पॉच्टन है जब्सक्राइब्स ने सें तो यू लेकिन यह होता है तो क्या पूचा एच वाट इस टू इलेक्टरॉन वोल्ड इलेक्टरन वोल्ड को जूल में कनवर्ट करोगी वाट इस एक 6.63 इंटो 10 पावर माइन सब्सक्राइब और यह उप्पर जाएगा इन पावर 15 मतलब 5 इंटो 10 पावर 14 फोर्ट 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 इन ऑप्षिन नंबर दी लिए जिए बस ऑपगाई झाये एक में पावर 15 मतलaking ौ़ल इंटो 1 एक वापग पावर 15 मतल पावर 15 मतल सब्सक्राइब 5 गावर 15 मतल से ख componentatiques कर लिए that component यह magic कर रहाऑब पावर 15 मतल आलेक्ट om trainings मतल शear दे चूबगोर